दोस्तों html के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखने वाले हैं cross-reference. अब cross-reference है क्या, वो विद practical मैं आपको समझाता हूँ। देखो बेसिकली मैंने यहाँ पे कुछ कंटेंट बनाया हुआ है, जैसे chapter one me and my friend, chapter two, chapter three, chapter four, chapter five. अब मैं बात करूँ अगर चैप्टर फोर की, तो इसे देखने के लिए मुझे यहाँ नीचे आना पड़ेगा। आप देख पा रहे हैं चैप्टर फोर ये रहा, फिर हम नीचे आते हैं तो ये रहा चैप्टर फाइव। तो यहाँ पे cross reference in the sense है क्या, यहाँ पे cross-reference ये है कि ये जो चैप्टर वन है, अगर मैं इस पे क्लिक करूंगा तो सीधा चैप्टर वन पे पहुंच जाऊंगा। अगर मैं चैप्टर फोर पे क्लिक करता हूं तो मुझे यहाँ पे ड्रैग करके जाने की जरूरत नहीं है, मैं सिंपल यहाँ पे क्लिक करूंगा और सीधा चैप्टर फोर पे पहुंच जाऊंगा, जो कि आप देख पा रहे हैं। इसी तरीके से मान लीजिए मैंने चैप्टर फाइव पे क्लिक किया तो मैं सीधा कहाँ पहुंच गया, चैप्टर फाइव पे। तो ये जो चीज हम कर पा रहे हैं इसी को हम बोलते हैं cross-reference. अब I know कि ये चीज देखने में आपको भी काफी इंटरेस्टिंग लग रही होगी और आप भी इसे अप्लाई करना चाहते होंगे। तो अब इसे हम करेंगे कैसे, वो हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली यहाँ पे एक साइड में हमने हमारा एडिटर खोला हुआ है और एक साइड में आउटपुट के लिए हमने ब्राउजर को भी ऑन किया हुआ है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो मैंने सिर्फ अभी स्ट्रक्चर लिखा, इसके अलावा कुछ नहीं। देखो html हेड और बॉडी, जो भी कोड हम करेंगे अब करेंगे। तो सबसे पहला टर्म क्या है, सबसे पहले है हमें यहाँ पे पांच चैप्टर देने हैं, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा एच वन और एच वन के अंदर मैं लिख देता हूँ पहला चैप्टर। तो मैंने यहाँ पे लिखा चैप्टर वन और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ मी एंड my friend, ये हमारा पहला चैप्टर है। तो हमने लिखा और यहाँ पे हमने एच वन टैग को क्लोज कर दिया। तो ये देख सकते हो आप। अब दोबारा लिखने से अच्छा क्या है कि हम यहीं पे क्लिक करके कंट्रोल डी प्रेस करते हैं, इसका डुप्लीकेट बन जाएगा। तो यहाँ पे मुझे टोटल पांच चैप्टर लेने हैं, तो मैंने इसे पांच बार कंट्रोल डी किया है, तो ये आ गया इस तरीके से। अब इसे फटाफट हम चेंज कर लेते हैं। जैसे इसको हमने कर दिया चैप्टर टू और यहाँ पे हम डाल देते हैं chapter two the untold story, ये हमने डाला। फिर ये वाला जो पोर्शन है इसको हम कर देते हैं chapter three an iron man. तो नॉर्मली यहाँ पे मैंने पांच चैप्टर लिख दिए हैं और आप देख सकते हो इसमें कोई भी बिग डील नहीं है, सिर्फ एच वन के अंदर हमने चैप्टर लिखा है। इसको कंट्रोल एस करते हैं और यहाँ पे आते हैं और आउटपुट दे देते हैं। देखो ये आ गया कुछ इस तरीके से, chapter one, chapter two, chapter three, four और फाइव, राइट। ये जो हमने चैप्टर वन लिखा है, ऐसा ही हमें नीचे एक फॉर्मेट चाहिए चैप्टर वन और उसके नीचे पूरा चैप्टर चाहिए, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे नीचे आता हूँ इस वाले के एंड में और यहाँ पे दे देंगे हम बी आर। बी आर किस लिए देते हैं हम, एंटर के लिए। तो मैंने यहाँ पे इसके डुप्लीकेट्स बना दिए ताकि कुछ लाइन ब्रेक्स ऑटोमेटिकली हो जाए। होने के बाद हम डाल देते हैं पहला चैप्टर। तो इसी को हमने क्या किया, यहाँ पे कॉपी कर लिया सिंपल। देखो इसको क्या कर लेता हूँ मैं, यहाँ से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे आके मैंने कर दिया पेस्ट और एच वन की जगह मैं बस कर देता हूँ एच टू, ताकि ये जो है एच वन के कंपैरिजन में थोड़ा सा छोटा लगे। ये हमने लिखा।
और इसके अंदर मुझे लिखना है क्या, मुझे लिखना है पूरा का पूरा चैप्टर वन। तो मैंने यहाँ पे पी लिखा और मैं यहाँ पे पी को क्लोज कर देता हूँ। इसके अंदर हम लिखेंगे पूरा। अब अगर मैं टाइपिंग करके लिखने लग गया तो काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप प्रैक्टिस करने के लिए आसानी से एक लंबा चौड़ा पैराग्राफ ले सकते हो। इसके लिए सिंपली आप एम एस वर्ड स्टार्ट कर लो, आप सबके कंप्यूटर में होगा M S Word, Microsoft Word. और यहाँ पे जाके आपको लिखना है, मैं इसे क्या करता हूँ थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, आपको देखने में आसानी होगी। Equal R A N D bracket शुरू और यहाँ लिखना टेन कोमा टेन। इससे एक लंबा चौड़ा पैराग्राफ आपको मिल जाएगा जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। तो इतना बड़ा चैप्टर आ गया। मैंने कंट्रोल ए किया, इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पे आके मैं इसे सिंपल पेस्ट कर देता हूँ इस तरह से। इसके बाद इसको एडजस्ट कर लेते हैं इस तरीके से। आप देख सकते हो बहुत ही सिंपल तरीके से मैं कर पा रहा हूँ इसे। टैब बटन यूज कर रहा हूँ मैं इसे आगे करने के लिए। तो इस तरीके से हमने इसके अलाइनमेंट को एडजस्ट कर लिया जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। सो आई होप कि इतना टर्म तो आपको क्लियर हो गया होगा। कुछ नहीं किया मैंने, एच टू के अंदर यहाँ पे chapter one me and my friend लिखा और पी के अंदर हमें जो भी चैप्टर में लिखना है वो हमने लिखा। कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे और इसका आउटपुट चेक करेंगे। तो ये देखो ये आ गया chapter one me and my friend. देखो आप यहाँ पे नोटिस करो कि जो एच वन है उसके मुकाबले एच टू थोड़ा सा छोटा है, तो ये आ गया और ये आ गया हमारा पूरा का पूरा चैप्टर। जैसे मैंने यहाँ पे चैप्टर वन लिखा है वैसे चैप्टर टू भी लिखना है, the untold story and Iron Man, Harry Potter etcetera etcetera, जो भी चीजें हैं वो चीजें हमें लिखनी है। तो दोबारा से हम क्या करेंगे, फालतू की मेहनत क्यों करें, यहीं से इसको किया कॉपी और कर दिया पेस्ट। फिर यहाँ पे आए, फिर हमने किया पेस्ट, फिर एंटर किया, फिर किया पेस्ट और एक बार और कर देंगे तो पांच चैप्टर हमारे पास आ गए। अब हमें करना क्या है कि सिंपली ये जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है यहीं से कॉपी कर लो, आप चाहो तो यहीं से कॉपी कर लो। ऐसे चैप्टर टू हमने यहाँ से कॉपी कर लिया और यहाँ पे आके इसके अंदर पेस्ट कर दिया कुछ इस तरीके से। ये हो गया चैप्टर टू। फिर इसको हमने यहाँ से कॉपी कर लिया, फिर यहाँ पे आए और ये हमने पेस्ट कर दिया चैप्टर थ्री। फिर इसको हमने ले लिया यहाँ पे और फिर यहाँ पे आए हम और हमने इसे कर दिया चैप्टर फोर और यहाँ पे आए और हमने कर दिया यहाँ पे चैप्टर फाइव इस तरह से। सिंपल कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे और आउटपुट चेक कर लेंगे। अब आप नोटिस करो ये रहा चैप्टर वन, फिर नीचे आएंगे ये रहा चैप्टर टू, फिर यहाँ पे चैप्टर थ्री, फिर चैप्टर फोर और फिर आगे चैप्टर फाइव। अभी देखो है बहुत बड़ा यहाँ पे देखने में, लेकिन करा मैंने कुछ खास नहीं, सिर्फ कॉपी पेस्ट ही किया है। अब जो नेक्स्ट टर्म है वो है इस पे एडिटिंग अप्लाई करना। आपने देखा था कि मैंने कैसे इस पे एडिटिंग अप्लाई कर रखा था और इसके लिए भी मैं आपको भी एक ट्रिक बताने वाला हूँ। देखो यहाँ पे काफी सारे एलिमेंट है हमारे पास, राइट। अगर मैं इन सबको अलग अलग एडिट करने लग गया तो मेरा काफी टाइम जाएगा, काफी ज्यादा टाइम चला जाएगा। तो हम यहाँ पे यूज करेंगे स्टाइल टैग का। किसका यूज करेंगे? स्टाइल टैग का। तो हेड सेक्शन के अंदर आपको आना है और यहाँ पे लिखना है स्टाइल। हमने लिखा स्टाइल, एंटर करेंगे और यहाँ पे स्टाइल को क्लोज किया। देखो सिंपल ये लिखा है। इसके अंदर जितने भी H1 है, ये जो पांचों हैं, जो पांचों एलिमेंट आप देख पा रहे हो चैप्टर वन से लेके फाइव तक, ये सब कौन सा एलिमेंट है? H1 है। तो मैं यहाँ पे डालता हूँ H1, सिर्फ एक ही बार लिखना है H1, curly bracket on, curly bracket close. और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि जो इसका बैकग्राउंड कलर है, देखो क्या लिख रहा हूँ मैं, बैकग्राउंड कलर जो है वो आप कर दो डार्क ग्रीन, हमने यहाँ पे लिखा। फिर इसके बाद जो इसका कलर है यानी टेक्स्ट का कलर है वो आप कर दो व्हाइट, कंट्रोल एस करते हैं और यहाँ पे आके रिलोड करते हैं। एक ही बार में आप देखोगे कि पांचों के पांचों H1 edit हो गए। मतलब मुझे चैप्टर वन को अलग एडिट नहीं करना पड़ा, टू को अलग नहीं, थ्री को अलग नहीं, एक ही बार में मैंने पांचों एलिमेंट को एडिट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे जो इसका टेक्स्ट है वो बीच में नहीं आ रहा, तो हम इसका जो टेक्स्ट अलाइन है इसको हम कर देंगे यहाँ पे सेंटर इस तरीके से। और फिर यहाँ पे आगे से रिलोड करेंगे, पहले कंट्रोल एस कर देते हैं, यहाँ पे आके रिलोड करते हैं। तो यहाँ पे देखो कि आपके जो चैप्टर्स है वो यहाँ पे बीच में आ गए। इसके बाद इसी कोड को कॉपी कर लो, यहाँ पे आओ, एंटर करो और पेस्ट कर दो। और H1 की जगह इसको कर दिया H2, मतलब ये जो नीचे मैंने लिया वो क्या है, H2 है। तो ये किया और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो मैं चेंज कर देता हूँ, कोई भी कलर ले सकते हो आप, आपकी इच्छा है। मैं फिलहाल डॉजर ब्लू ले लेता हूँ, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आएंगे, रिलोड करेंगे। आप देखोगे सारे के सारे जो H2 elements है वो एक ही बार में एडिट हो गए। इसके बाद तीसरा एलिमेंट क्या है हमारा, यहाँ पे पी एलिमेंट है, जिसके अंदर हमने हमारा चैप्टर लिखा है। ये देखो पी एलिमेंट के अंदर लिया है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक ही बार में सारे के सारे पी को एडिट कर देता हूँ। और इसमें कुछ खास नहीं करना हमें, हमें बस ये करना है कि जो इसका टेक्स्ट अलाइन है वो हम कर देते हैं जस्टिफाई, क्योंकि अभी आप नोटिस करोगे थोड़ा पीछे थोड़ा आगे इस तरीके से आ रहा है। तो मैं यहाँ पे जैसे इसे जस्टिफाई करूंगा, जस्टिफाई कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ पे आते हैं, रिलोड करते हैं, और आप देखोगे कि अब ये बिल्कुल अच्छी तरीके से अलाइन हो जाएगा। तो देखा जाए तो जो हमारा फॉर्मेट है वो यहाँ पे रेडी हो गया है। अब हमें इसे करना है इंटरलिंक, मतलब चैप्टर वन पे जब मैं क्लिक करूं तो चैप्टर वन खुले, चैप्टर फाइव पे क्लिक किया तो सीधा क्या खुल जाए, चैप्टर फाइव। ये चीज कैसे होगी, इसके लिए हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं आईडी एट्रीब्यूट का। लास्ट वीडियो में मैंने आपको क्लास और आईडी के बारे में बताया था, बट अगर आपने वीडियो नहीं भी देखी है तो कोई बिग स्टफ नहीं है, बहुत ही सिंपल है, मैं आपको बताता हूँ कैसे। सबसे पहले यहाँ पे हम लिंक करते हैं चैप्टर वन को, ठीक है। तो ये रहा हमारा चैप्टर वन, एच टू में आप देख पा रहे हो। यहाँ पे इसको मैं एक आईडी दे दूंगा। देखो आईडी का कॉन्सेप्ट क्या है, जैसे कि मैं द अनटोल्ड स्टोरी पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये इस वाले चैप्टर टू को पहचानेगा कैसे, इसके लिए कोई ना कोई तो मुझे रेफरेंस देना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे दे रहा हूँ आईडी। तो मैंने यहाँ पे लिखा आईडी और मैंने यहाँ पे लिख दिया, कुछ भी लिख सकते हो, ए बी सी डी जो भी आपको लिखना है आप लिख सकते हो, वो टोटली आपके ऊपर है, जैसा रेफरेंस आपको देना आप वैसा रेफरेंस दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपल दे देता हूँ, वही लिख देता हूँ चैप्टर वन। तो ये चैप्टर वन है तो मैंने चैप्टर वन लिख दिया इस तरीके से। ये लिखने के बाद यहाँ पे इसको मुझे लिंक करना है किसके साथ, इस वाले चैप्टर वन के साथ, जो एच वन है हमारा ये ऊपर वाला, राइट। तो यहाँ पे आपको एंकरो टैग यूज करना है। एंकरो टैग आपको पता होगा जो आप लिंक लगाने के लिए यूज करते हो, यानी कि ए।
हरेफ करेंगे इक्वल, हम दे देंगे रेफरेंस। तो आईडी में जब भी आप कुछ देते हो तो उसको डिनोट किया जाता है हैश के साथ। तो हैश दिया हमने और बस आपको लिखना है उसका रेफरेंस जो कि है चैप्टर वन, और ये बंद किया और यहाँ पे आना है आपको इसके नीचे और यहाँ पे एंकर टैग का काम खत्म, ये हमने कर दिया। अब जैसे मैं यहाँ रिलोड करूंगा चैप्टर वन को, नोटिस करना आप कि आपको इसके नीचे एक ब्लू लाइन नजर आ रही है। अभी इसे भी कैसे हटाएंगे मैं बताऊंगा, बट अभी आप देखो लिंक हो चुका है। जैसे मैं चैप्टर वन पे क्लिक करूंगा, आप देखोगे यहाँ पे स्क्रीन पे क्या खुल गई, चैप्टर वन। तो यही सेम चीज आपको सबके साथ अप्लाई करनी है। तो मैं क्या करता हूँ, नीचे आता हूँ और ये जो आईडी चैप्टर वन है इसको हम कॉपी कर लेते हैं। बार बार क्यों लिखना हमें, तो हम इसे कॉपी करते हैं, नीचे आए चैप्टर टू में और यहाँ पे मैंने कर दिया इसको पेस्ट और वन की जगह बस इसे कर दो टू। फिर यहाँ पे नीचे आते हैं और यहाँ पे आके मैंने इसे फिर पेस्ट किया, इसे कर दिया चैप्टर थ्री, सिंपल। इसका रेफरेंस हम क्या दे रहे हैं, चैप्टर थ्री। यहाँ पे आए फिर पेस्ट किया, इसका रेफरेंस दे दिया चैप्टर फोर और यहाँ पे आए, यहाँ पे पेस्ट किया, इसका रेफरेंस दे दिया चैप्टर फाइव। इस तरीके से करने के बाद ऊपर आते हैं यहाँ पे और जिस तरीके से हमने एच वन में ये कोडिंग अप्लाई करी है इसको कॉपी कर लो, फिर यहाँ पे आओ एच टू पे और यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। चैप्टर वन की जगह क्या कर देंगे, चैप्टर टू। इसको आगे किया और नीचे में एंकर टैग को क्लोज किया इस तरह से। फिर यहाँ पे वही कोड पेस्ट कर देंगे जो एंकर टैग है और चैप्टर वन की जगह इसको चैप्टर थ्री कर देंगे और यहाँ पे आके एंकर टैग क्लोज करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड कर दिया है एंड आई होप कि ये टर्म आप समझ गए होंगे। देखो एक बात समझो, अगर आप H T M L, C S S, JavaScript कोई सी भी कोडिंग लैंग्वेज देखोगे स्पेशली फ्रंट एंड, तो वो ऐसे ही बहुत ज्यादा लंबी हो जाती है और देखने में आपको बहुत ज्यादा बड़ी ही लगेगी। लेकिन आप नोटिस करो कि इसमें कोई बिग स्टफ नहीं है। हमने सिर्फ यहाँ पे आईडी का यूज किया और इसे इंटरलिंक कर दिया, तो देखने में जरूर बड़ा लग रहा है, लेकिन जब आप इसे करोगे तो आप खुद समझ जाओगे कि कितना ज्यादा इजी है। तो सिंपल आपको करना क्या है, इसमें प्रैक्टिस करनी है। तो मैं इसे कंट्रोल एस करता हूँ और यहाँ पे आके इसे रिलोड कर देता हूँ। तो आप देखो चैप्टर वन पे भी chapter two, chapter three, chapter four, chapter five पे अप्लाई हो गया। मैं सिंपली चैप्टर फाइव पे क्लिक करूंगा, सीधा सीधा क्या खुल गया, चैप्टर फाइव। और सीधा सीधा मैं यहाँ पे चैप्टर थ्री पे क्लिक करूंगा तो क्या खुल गया, chapter three. So I hope कि ये टर्म तो आप समझ गए होंगे। इसमें एक छोटा सा टर्म ये रह गया कि हमें ये लाइन हटानी है, अच्छी नहीं लग रही। तो इसके लिए सिंपल क्या करना है, इस स्टाइल में आते हैं और ए टैग हमने किस पे अप्लाई किया है, ये ए टैग है, तो ए पे अप्लाई कर देते हैं, curly bracket on, curly bracket close. और इसके अंदर आपको जो कोड लिखना है वो है टेक्स्ट डेकोरेशन नन। इस कोड की मदद से आपका जो ये पोर्शन है इसको आप हटा सकते हो। देखो हट गया और बिल्कुल प्रोफेशनल वे में यहाँ पे ये जो टर्म है वो रेडी हो गया। ये रहा हमारा स्टाइल टैग जो कि हेड के अंदर हमने लिया है और इसके अंदर हमने ये कोड किया है। और इसके बाद हमारे चैप्टर वन, चैप्टर टू ये हो गया, फिर हमने ये सब चीजें लिखी एंड आई होप कि ये सारी टर्म्स आपको क्लियर हो गई होगी। सो आई होप कि गाइस ये जो cross-reference के ऊपर ट्यूटोरियल है ये आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग के बीच में शेयर करें, साथ ही कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.